बोकल जाती गुल समान को लेकर कौशल का देने ब्रमान करन में अर्जुन को ललकारा सूत पुत्र को मिली पहचान ऐसा फिर शडियंत्र रचा जो पांडू वंशित अंत करे बचा लिया पर विदुर में उंको पांडव वन पर स्थान करे फिर ऐसा संदेसा आया न्योता जो स्वेंबर का लाया होड मची थी वीरो कीपर अर्जुन का परचम लहराया भाता और पत्नि सहित घर को अब वो लौट चले दिन देखे माता ने कहा वो शब्द भी दिल को भेव चले शकुनी का प्रपंच सनो पासो को फेका जाल बुना धर्म राज कुछ समझ न पाया राज पाठ संग मान गवाया दुशासन का दुशा हस देखो केश पकड़ द्रोपदी को लाया पुर्खो को कलंकित करना देख सका गोविन की माया इमने लिए फिर पर्ति ग्याकुर योधन जंगा तोड़ूंगा लहू के फिर दुशासन के में धर से अलग मी चोड़ूंगा बारा साल हो बीत चले और तेर वथा अक्यात वास ध्वनी सुनी गांडी विकी और युद्ध का हुआ आभास खिष्ण किसे ना कौरव की खुद कृष्ण चले अर्जुन के संफिर युद्ध छिड़ा और जहां भी देखा चारो और लहू करम अर्जुन के मन में शंका थी कैसे उन पे प्रतिगात करे की ताका उसको सार सिखाया दर्म का वो संधार करे युद्ध का आया पहला दिन तीरों की वर्षा होने लगी भीष्म जो आये रथ पे तो पांडू से ना भी ध्वस्त लगी बूजा बिन जब युद्ध का आया अर्जुन ने गौशल दिखलाया शस्त्रों की तकरार हुई और भीष्मिन आगे बढ़ पाया बर्दान मिला था मृत्यू भी इच्छा से हो पर शस्त्र उठेना सामने जब शेक खंडी हो खुद ही अपना राज बताया मौत को फिर खुद गले लगाया अर्जुन पीरो से शैया बनी प्यास लगी पितामा को तो वो भी अर्जुन से ही बुजी जिसको फोली तोड सकेना ऐसे व्यू की रचना कर दी तोड दिया एक बालक ने उस अभी मन्यू की हत्या कर दी कैसा इनका हट है और कैसा इनका है ये धरम एक तरफ जलती है चिता और दूजी और छली है बदम युद्ध हुआ हो ऐसा वीशन तीर चला और दूजा आया करन जुरत से उतरा तो एक तीर हिवे को चीर आया हुआ सर्वनाश था चारो और अब विनाश था चारो और धर सर से अलग अब गिरने लगे अधरमी अब सब मरने लगे धृत राष्ट सो पुत्रों की संख्या भी अब कम होने लगे शकुनी का भी अंत हुआ और था अब बदुस्वाशन का उसके सीने को चीर दिया अब लहू के संग्षा वासन था तो विदा में दुर्योदन था जीत का कोई आसार नहीं युद्ध में कैसे विजे मिले जीवन का बस आधारी थी वचर का उसको कबच मिला पर चंगा में कंजोरी थी माथ प्रेम और शिव आपाहन से शक्ती बड़ोडी थी एक्षिशे बल राम क था और तूजे संथी खिश्नी की माया फिर कमपन महसूस हुई जो इन दोनों की गदा से आया दो योधा का पल्ट कराया भीम लगा था कुछ गसखाया देखा जब मुर्ली ने तो इशारों में था कुछ संजाया समझ के उस इशारे को जब गदा भीम ने मारा और योधन जंगा तूट गई ना उठ पाया दो बारा को अर धर्मियों का भी नाश हुआ अंत में धर्म ही जीत गया कल्यूग का आरम हुआ और द्वापुर यूग भी बीत गया और ये थी महाभारत की कहानी और अब कल्यूग में विश्नु भगवान कल्की का अफतार लेकर आएंगे चलो चलो अब सोजाओ गुड नाइट